Hello everyone, welcome to the channel study with experiences. So yes kids, आज हम हिंदी के जो स्वर और व्यंजन से जो वर्ण है हमारे वर्णमाला से उसकी worksheet बनाई है जो L K G U K G even first में भी शुरू में काम आती हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं कैसे है, कौन सा प्रश्न है। जैसे यहाँ पे बोला गया है कि दिए गए अक्षरों से शब्द बनाइए। आप प्रश्न को पढ़िए ज़रा, दिए गए अक्षरों से शब्द बनाइए। मतलब जो ऊपर आपके पास देख रहे हो कि अक्षर दिए गए हैं, ठीक है, कुछ वर्ण भी हैं, तो उसे शब्द बनाना है। तो पहले हम दो अक्षर के शब्द, फिर तीन अक्षर के शब्द और फिर हम चार अक्षर के शब्द बनाएंगे। ठीक है किड्स, तो आइए देखते हैं दो अक्षर के शब्द क्या बन सकता है। सर्च करिए ऊपर, आप खोजिए क्या है पहला अक्षर, क्या बना सकते हैं शब्द हम। यस, र थ, क्या बन सकता है? र थ रथ। तो पहला शब्द हमारा क्या बन गया किड्स? र थ रथ। अब दूसरा शब्द सर्च करते हैं। ठीक है किड्स, आइए देखते हैं क्या बन सकता है। न ल नल बन सकता है ना, तो आज ये लिखिए न ल नल। ठीक है, अब तीसरा शब्द क्या बन सकता है किड्स? जैसे आ म, आम बन सकता है ना, एक स्वर लिया हमने और एक वर्ण लिया हमने, तो आम आम। अब आइए तीन अक्षर के शब्द बनाएंगे, है ना। अब तीन अक्षर के शब्द में सर्च करते हैं, पहले क्या बन सकता है किड्स बताइए। आपको दिख रहा होगा शब्द बन, बनते हुए, जैसे ब ट न बटन। तो क्या बना हमारा पहला तीन अक्षर का शब्द? ब ट न बटन। उसके बाद हम क्या बना सकते हैं किड्स, एक और शब्द जैसे क ल श कलश। क्या बन सकता है किड्स? क ल श कलश कलश। एक शब्द और बनाना है तीन अक्षर का, बताइए और क्या बन सकता है। आप अपने हिसाब से भी कुछ शब्द लिख सकते हैं आप अपनी कॉपी में। ठीक है, जैसे क म ल कमल बन सकता है ना, क म ल कमल कमल। अब आते हैं चार अक्षर पे। ठीक है, तो हमें चार अक्षर के शब्द हमें लिखना है। तो आप इसमें से खोज कर बच्चे और भी शब्द लिख सकते हैं, आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। ठीक है, जैसे मैं तो इसमें कुछ ही करवा रही हूँ, लेकिन और शब्द भी आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं दूसरा शब्द क्या बनाया मैंने, ल ट, क, न, लटकन लटकन। ठीक है? अब एक शब्द और हम बनाते हैं। क्या बनाते हैं किड्स? आपको क्या दिख रहा है? यस, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा जिन्होंने अभी तक नहीं करा। एक शब्द बनाते हैं जैसे श, र, ब, त, शरबत। तो लिखिए श, र, ब, त, शरबत। ठीक है? एक शब्द हमें और बनाना है, वो हम क्या बनाएँगे? यस, क, र, चलिए क, र, स, क, स, र, त, कसरत। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हमारे शब्द बन गए। अब आइए नेक्स्ट worksheet. नेक्स्ट worksheet में है वर्ण जोड़ के शब्द बनाइए, यानी वर्ण जोड़ के शब्द बनाना है। आप इसे इधर भी जोड़कर आप लिख सकते हो और इसको उत्तर लिखने के लिए उधर भी जगह दे सकते हो। एग्जाम्पल मैंने आपको दिया है, जैसे ज प्लस ग जग, तो वैसे ही आइए ब प्लस स क्या बना? ब स बस, बन गया ना ये? यस। उसके बाद आप देखिए किड्स, म प्लस ह प्लस ल, प्लस का साइन है किड्स, ठीक है, इसे हटा दोगे तो आपका शब्द इजली बन जाएगा। ये जोड़ने के लिए लगाते हैं। म ह ल, म ह ल, महल। ठीक है, प्लस का साइन ध्यान रखना किड्स, ये अक्षर को जोड़ने के लिए लगाया जाता है। ठीक है, प्लस बिना प्लस के साइन अगर आप हटा ही दोगे सीधा तो आप डायरेक्ट शब्द बना सकते हो। अगला है क स र त कसरत। ठीक है, तो क स र त, क स र त कसरत। ठीक है, अब आते हैं नीचे वाले प्रश्न पे। नीचे वाले प्रश्न में क्या लिखा है किड्स, आइए पढ़ते हैं। चित्र पहचान कर नाम लिखिए। चित्र पहचान के शब्द लिखिए भी हो सकता है या चित्र पहचान कर उसका नाम लिखिए भी हो सकता है। ये पहला पिक्चर किसका है? अदरक। किसका है? अदरक का। तो आइए लिखते हैं अ द र क, अदरक। उसके बाद नीचे आपको किसकी चित्र दिख रही है किड्स, पिक्चर? तो ऐसे ही किड्स आपको ये बाकी सारे जो हैं, जो पिक्चर हैं, उनको, उनके भी नाम हमें लिखना है। ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखिए किड्स, आप देख रहे हो हमेशा मैं देख रहे हो सेकंड लाइन से लिखती हूँ, तो आप भी सेकंड लाइन से लिखिएगा। अगली पिक्चर किसकी है? मटर, है ना? तो म ट र, मटर, मटर। नेक्स्ट घर, तो क्या लिखेंगे? घ र, घर। अगला पिक्चर बटन, तो ब ट, न, ब, ट, न, बटन। तो किड तो किड्स, ये आपके वर्णमाला के कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं जिससे आपको रीड करना और शब्द पहचान कर लिखना ये सब अच्छे से आ जाएगा। ठीक है? और अगर आपको ये यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और आप अगर पढ़ने वाले कोई बच्चे हैं आपके आसपास, उनके साथ भी शेयर करिएगा। और ये जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल तो जल्दी से कर दें। ठीक है? Thank you once again all of you. Bye.